लूप करते हैं आज मैं आप यह वीडियो में सब कुछ जान कर दूगा तो दोस्तों मैं नाम ही विक्षी और चलिए दोस्तों शुलु करते हैं कि आपके बास एक ऐसा काड़ होना जरूर ही है इस पर सब्सक्राइब को सब डिटेल्स वगेरा वैक्षिनस की हो और सब पता चलेगा कि वैक्षिनस कब देते और कैसे देते हो सब आपको डिटेल्स होने जरूर है तो दस्तों वैक्सिनेशन कब देते तो सबसे पहले जब भी आप अपना पपी लेक्या आते उसके एक वीक लगा फेले आपको वैक्सिनेशन पेला वैक्सिनेशन करवाना पड़ेगा अगर आप नहीं करवाते तो दोस्तों इसका कोच होगा तो पूल प्लेएपन आप जल्दी करवा ़हाँके, तो जादा अच्छा रहेगा अब दूसर कुर्चिणेशन होता है, परहिपन एक महेने के बाद दूसर कारगा है तो इसके फायदा क्या है अगर आप बहाट आते हैं तो कोई आपको काट लेता है तो आपको इंजेक्शन लेने पड़ते 15-16 करीब अधर आपको पालते हैं तो यह अपने पपी को आपको काट लेका को आपको कुछ ऐसा होगा नहीं और दोस्तों यह किताब का आपको फायदा यह होगा, तो अगर आपको बाहर का कोई भी डॉब वगरा आपको कुट्टे ना कर केसी को बाहर के बेक्टी को काट लिया, तो समझो आपको जो भी बीमारी होगी तो आप उसको सबुत के तौर पर बता सकते हैं कि आपके डॉब क कोजो सब्सक्राइistes कर लुब अब तो सब्सक्राइब करना को रूख क क्या अगर आपको जो भी डॉब भी डॉब नॉग होगा, वह आपको बताएगा ती turf चैणार के बाद ना रिमम्हार्टी कि अवर फकरवा सकते वो तो डॉक्टर के सला के अनुसर आपको करना पड़ेगा और दो उसके बाद एक साल का रिमांडर होता है एक साल के बाद आपको फिल से आपको एक्सिनेशन करवानी पड़ेगी एक दिल पहले तो दोस्ते इसलिए यह भूब भी जरूर यह और दोस्तो यह लेना जरूर ज ट्यूल्या अच्छेंगा ज्यूल्या Bahn